हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका Mighty Study की एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों यहाँ पर छात्रवृत्ति के लिए आवेदन शुरू हो चुके हैं और इसमें क्या-क्या जानकारी आपके लिए इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है वो मैं आपके लिए पूरी बताऊंगा। तो आवेदन करने से पहले आपको क्या-क्या जानकारी जाननी चाहिए और क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें कई सारे दोस्त कमेंट करेंगे कि यहाँ पर हमारा अभी तक रिजल्ट नहीं आया है, तो उनके लिए बताना चाहूँगा आप अभी अपना रजिस्ट्रेशन करवा दीजिए और उसमें जैसे ही आपका रिजल्ट आता है उसके बाद अपना पूरा फॉर्म को सबमिट करवा दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, कॉलेज में उसको सबमिट कर देना है और बस आपके यहाँ पर चांस रहते हैं सबसे पहले scholarship आने के लिए, ये सबसे अच्छा बेनिफिट रहेगा। तो यहाँ पर क्या क्या इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल है उसके बारे में आप चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर बताया गया है कि सत्र 2020-21 में छात्रवृत्ति व शुल्क प्रतिपूर्ति के लिए आवेदन करने जा रहे छात्रों को आधार कार्ड अनिवार्य रूप से बनवाना होगा। यहाँ पर आधार कार्ड तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये तो आप सब पहले से ही जानते होंगे। और यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर जो बताया गया कि चालू वित्तीय वर्ष में छात्रों के आधार नंबर थे ऑनलाइन वेरिफिकेशन के बाद ही छात्रवृत्ति का आवेदन जमा हो सकेगा। यहाँ पर आपका आधार नंबर से ही ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही आपका जो छात्रवृत्ति का जो आवेदन होगा वो जमा हो सकेगा। यहाँ पर ये बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। और इसके साथ साथ क्या क्या जानकारी आपको रखनी है, इसमें बताया गया है कि इस प्रक्रिया में छात्रों का नाम, पिता पति का नाम व लिंग आदि का सत्यापन होने के बाद आधार नंबर से लिंक मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा और इस ओटीपी ओटीपी को आवेदन पत्र में भरने के बाद आवेदन पत्र सबमिट करना होगा। यहाँ पर बताया गया है कि कुल सचिव ने बताया कि पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक व सामान्य वर्ग के जिन छात्र छात्र छात्राओं के माता पिता अभिभावक या माता पिता या अभिभावक की वार्षिक आय दो लाख और अनुसूचित जाति या जनजाति के छात्र छात्राओं के माता पिता या अभिभावक की वार्षिक आय दो लाख पचास हजार तक है, उन्हें ऑनलाइन आवेदन करना अनिवार्य है। वो दोस्त कहाँ पर website scholarship dot U P dot N I C dot in पर जाकर पाँच नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट अभी बाकी है। यहाँ पर क्या क्या अपडेट है और छात्र इन बातों का ध्यान रखें। सभी छात्र के पास आधार कार्ड होना चाहिए, ठीक है। नंबर टू पॉइंट है कि जिनके पास आधार कार्ड नहीं है उन्हें आधार कार्ड बनवा लेना चाहिए। नंबर थ्री पॉइंट है कि यहाँ पर इम्पोर्टेंट कि जिनके पास आधार कार्ड है वे आधार नंबर को अपने मोबाइल व राष्ट्रीयकृत या ग्रामीण बैंकों में खुले खातों से लिंक करा लें, ठीक है। और नेक्स्ट अपडेट है कि हाई स्कूल अंकपत्र या प्रमाण पत्र में अंकित अपना नाम व माता पिता का नाम, अपनी जन्मतिथि और लिंग अपने आधार कार्ड में भी अपडेट कर अ, अ, मतलब अपडेट करा दें। तो यहाँ पर ये आपके लिए scholarship जो लेना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो I hope ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल लगी होगी। हेल्पफुल लगी हो तो हमारे वीडियो को भी लाइक कीजिएगा और सभी साथ ही साथ अपने सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, जिससे कि और दोस्तों का भी बेनिफिट हो सके। तो फिर दोस्तों जो भी दोस्त हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो वो SUBSCRIBE करें और साथ ही BELL icon को भी प्रेस करें। यहाँ पर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, जल्दी से ज्वाइन कीजिए। वहाँ पर सभी अपडेट सबसे पहले आपको मिलती हैं। फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।